और शत्तिस गड़ में तापमान में वरधी की संभावना है पक्षमे विक्षोप के चलते मौसम प्रभावित होगा कोरिया जिले में आज हलकी बारिश के आसार है सर्गोजा समित अन्य स्थानों में हलकी बारिश की संभावना है बंगाल की खाड़ी से नमी युक्त हवाओ क आगमन जारी है तो सर्गोजा समित अन्य स्थानों पर हलकी बारिश की संभावना है बंगाल की खाड़ी से नमी युक्त हवाओ का आगमन भी जारी और इस वज़े से तापमान व्रधी की संभावना 36 गड़ में नजर आ रही है और पूर्वर सीम भूपेश बगेल आज दिल्ली जाएंगे शाम 6 बजे ए आई सी सी कारले में बैठक में शामिल होंगे भारत नियाय यात्रा को लेकर आज बैठक होगी प्रदेश अध्यक्ष दीपक वैज और डॉक्टर चरणदास महिंत मौजूद रहेंगे इस बैठक बैठक में भारत नियाय यात्रा मुख्य विश़र रहीगा पूर्वर सीम भूपेश बगेल दिल्ली के दोरे पर रहेंगे शाम 6 बजे ए ए आई सी सी की बैठक में शामिल होंगे भारत नियाय यात्रा को लेकर रूप रेखा तयार की जाएगी और मुख्य विश्य भारत नया यात्रा ही होगा जिसको लेकर आज बैठक होने वाली है प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज डॉक्टर चरणदास महिंत इस बैठक में शामिल होंगे और आईपूर से अगली बड़ी खबर जहां नगर निगम की MIC बैठक आज है महापौर एजास धेबर ने MIC की बैठक बुलाई है दोपहर बारा बज़े निगम मुख्याले सभाकक्ष में बैठक होगी महत्वपूर एजिंडो पर चर्चाप होगी बड़ी खबर इस वक्त की रायपूर से आपको बता रहे हैं महापौर एजास धेबर ने बुलाई MIC की बैठक